हेलो गाइस तो आज के इस वीडियो में मैं आपको TRIPOD बना के बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले दो पाइप ले लें सेम साइज़ का, जो एक मोटा एक पतला होना चाहिए। पतला वाला पाइप मोटे वाले पाइप के अंदर फिक्स हो जाना चाहिए। और उसके बाद स्क्रू और बोल्ट ले लें और बासर भी, और एक बैक कवर ले लें जिसमें हम अपने मोबाइल को फिक्स कर सकें। तो ये रहा मेरा बैक कवर। उसके बाद आप सबसे पहले एक मोटा वाला पाइप को लें और उसके कॉर्नर पे एक होल कर दें, पतला सा होल जिसमें एक स्क्रू आराम से अट जाए। तो हमारा होल हो चुका है, ये देखिए। और ये पतला सा होल है जिसमें एक बस स्क्रू ही अटेगा। उसके बाद आप पतला वाला पाइप लें, उसके बाद मार्कर से मार्क कर लें कहाँ पे हमको होल करना है। तो मार्क करने के बाद हम उस मार्क की जगह पे होल कर देंगे। तो होल करने के बाद हमारा कुछ इस टाइप से दिखता है। और उसके बाद हम बैक कवर लेंगे, बैक कवर के बीच में एक होल करेंगे। तो ये हमारा होल हो गया है। तो होल हो जाने के बाद एक स्क्रू ले, स्क्रू का हेड पतला होना चाहिए ताकि वो ऊपर की तरफ ना आए। और पीछे से एक बासर ले ले। बासर लेने के बाद हमारा जो पाइप था, पतला वाला पाइप, जहाँ पे हम लोग होल किए थे, उस होल में इस स्क्रू को फिक्स कर देना है। तो स्क्रू को हम, ये टाइट से स्क्रू जाने रहा है, इसके लिए ऊपर से हम इसे फोर्स लगाएंगे तो ये चला जाएगा। तो ये चला गया ठीक से। उसके बाद हम बासर लेंगे, फिर स्क्रू में बासर को लगा देंगे। उसके बाद जो हमारा नट था वो थोड़ा ढीला था, इसके कारण हम एक किसी चीज़ का कैप था उसको टाइट करने के लिए यूज़ किए। तो ये टाइट हो गया हमारा। टाइट होने के बाद ये रोटेट भी करता है। तो आप देख सकते हैं हमारा टाइट होने के बाद स्क्रू कुछ इस टाइप से दिखता है। उसके बाद हम एक पाइप लेंगे मोटा वाला, जहाँ पे और पतले वाले पाइप को मोटे वाले पाइप के अंदर डाल देंगे। उसके बाद जहाँ पे हमने होल किया था उस होल में एक स्क्रू को कसेंगे। तो ये स्क्रू को कस देने के बाद हमारा TRIPOD का जो ऊपर वाला पार्ट है वो टाइट हो जाएगा। अब ये लूज़ है, उसके बाद हम लोग टाइट करेंगे तो ये टाइट हो जाएगा। ये देखिए टाइट हो चुका है। उसके बाद ये अब देख सकते हैं हमारा इसमें मोबाइल को होल्ड किया जाएगा इस जगह पे। और पीछे आप देख सकते हैं, पीछे में मैंने किसी चीज़ का कैप का यूज़ किया है टाइट करने के लिए, क्योंकि मेरा बोल्ट ढीला हो रहा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक स्क्रू लगा हुआ है एडजस्ट करने के लिए ऊपर और नीचे की तरफ। TRIPOD का स्टैंड बनाने के लिए आप खाली बॉक्स में स्टैंड को डालकर सीमेंट से फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सीमेंट लिया है और एक कटा हुआ पाइप था, मैंने उसे यूज़ किया है। तो पाइप के नीचे मैंने प्लास्टिक लगा दिया और धागा सा बांध दिया ताकि हमारा सीमेंट नीचे से गिरे ना। उसके बाद मैंने स्टैंड को बीच में रख के ऊपर से सीमेंट डाल दिए हैं। तो हमारा सीमेंट सूख जाने के बाद उस पाइप को हम कट करके बाहर निकाल लेंगे, तो हमारा कुछ इस टाइप से दिखेगा। तो आप देख सकते हैं हमारा TRIPOD जो है अब रेडी हो गया है। तो अब आप इसे यूज़ भी कर सकते हैं। नीचे वाले स्क्रू को आप ढीला करके TRIPOD को एडजस्ट भी कर सकते हैं।